अगर बात करें यहाँ पर लेक ओपिरोन की तो जिस इस्ट्रक्चिरल जीन है वो स्विच ओफ कब होगा? जब यहाँ पर आई जीन या रेगुलेटर जीन से आई जीन और रेगुलेटर जीन से क्या बनेगा रिप्रेशर प्रोटीन रिप्रेशर प्रोटीन और यह बाइंड होगा ओपरेटर पर जाकर और इससे यहाँ पर जो स्ट्रक्चिरल जीन है यह क्या हो जाएंगे स्विच ओफ और इससे क्या होगा आगे न ट्रांस्क्रिप्शन होगा न ट्रांस्लेशन होगा तो रेप्रेशर बाइस टू अपरेटर यास बाइस टू प्रमोटर नहीं, रेगूलेटर नहीं, इंडूसर नहीं, तो आंसर हो जाएगा यहां पर A, तो एट कुश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा यहां पर A